नमस्कार, पिछले कुछ दिनों से दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन की भारी कमी चल रहे थी, दिल्ली को आज जितनी हमारी हॉस्पिटल्स हैं, जितनी हमारी हेल्थ इंफासिक्चर है, इसको चलाने के लिए 700 टन ऑक्सीजन की डेली जरूरत है, लेकिन दिल्ली को मिल रही थी किसी दिन 300, किसी दिन 300, किसी दिन 400, किसी दिन 400, इस तरह से दिल्ली को ऑक्सीजन मिल रही थी, जिसकी वज़े से अस्पतालों में कमी हो रही थी, अस्पताल मेसेज पर मेसेज डाल रहे थे, फिर मीडिया में आ रहा था, इस अस्पताल में घं पहली बार दिल्ली को 730 टन ओक्सीजन केंद्र सरकार ने भेजी है। कर बहुत शुक्रियादा करता हूँ। इन सब के प्रयासों से हम लोगों को कल 730 टन ओक्सीजन मिली। हम तहे दिल से शुक्र गोजारें। बहुत सारी जाने बचेंगी इसकी वज़े से याख कदम की वज़े से। लेकिन एक दिन 700 टन ऑक्सिजन आने से काम नहीं चलेगा जब तक ये कोरोना की सेकंड वेव कम नहीं हो जाती हमें डेली 700 टन ऑक्सिजन की जरूरत है ऐसा नहों कि कल 700 टन आई और आज फिर से 400-300 टन आ जाए फिर से सारे अस्वतालों के अंदर हाहा कार मत जाएगा मेरी सबसे हाथ जोड़के विंती है अपील है प्राथना है कि ये 700 टन ऑक्सिजन अब कम मत होने दीजेगा डेली 700 टन ऑक्सिजन आनी चाहिए दिल्ली के अंदर और इसके लिए दिल्ली के लोग हमेशा के लिए सभी के रिनी रहेंगे हम सब लोग की शुक्र गुजार रहेंगे इस दौरान जब दिल्ली के अंदर ऑक्सिजन की कमी हुई थी तो कई अस्पतालों ने अपने बेड कम कर दिये ये बहुत बड़ा अस्पताल है जिसमें 300 बेड है उसमें 100 बेड कम कर दिये ऐसे समय में जब करोना की महमारी चल रही है लोगों को बेड नहीं मिल रहे हमारा प्रयास तो यह होना चीए कि हम ऑक्सिजन के बेड की आई सीउ के बेड की संख्या को और बढ़ाएं लेकिन अगर ऐसे समय में बड़े बड़े अस्पताल अपने बेड कम कर देंगे तो फ बेड कम करने पड़े राजीव गांधी में बेड कम करने पड़े ऑक्सिजन की कमें की वज़े से अब एक तो मेरी सब ही अस्पतालों से निवेधन है कि वो अपने बेड वापस जितने पहले थे उतने बढ़ा लें मैं उमीद करता हूं कि अब रोज 700 टन आया करेगी तो जितने जिसके बेड थे हॉस्पिटल्स के वो सब बेड अपने उतने ही बढ़ा लें दूसरी बात कई अस्पताल वालों से मेरी मुलाकातों इन दिनों में सभी अस्पताल दिल्ली के सभी लोग इस वकत एक जुठ होकर एक परिवार की तरह मिल के इस मुसिबत का सामना कर कई अस्पताल वालों ने मुझे कहा कि अगर आप हमें उचित समुचित अगर ऑक्सिजन दिलवा दें तो हम और बेड़ बढ़ा लेंगे कोई कहता है मैं 100 बेड़ और बढ़ा दूगा लोगों को बचाने के लिए मैं 1500 बेड़ और बढ़ा दूगा तो मैं पूरी उमेड करता हूँ कि वो सभी अस्पताल अब जब 700 टन ऑक्सिजन डेली आया करेगी तो वो ना केवल अपने जितने बेड़ हैं उनको चालू करेंगे लेकिन जो बेड़ और जितने बढ़ा सकते हैं उनकी जितनी भी ख्षमता है और बढ़ा सकते हैं और जाद से ज़ादा पेशेंट्स को एड्मिशन दिया जा सके उनकी जान बचाए जा सके अगले कुछ दिनों के अंदर हमने बहुत बड़े स्केल पे प्लाईन किया हुआ है अगर 700 टन ऑक्सिजन, अगर 700 टन ऑक्सिजन डिली आ जाती है दिली के अंदर हम इतने सारे ऑक्सिजन के beds create कर देंगे धेरों beds create करने का हमने plan बनाया हुआ है हम इतने oxygen के beds अभी oxygen की कमी की वज़े से हम राधास्वामी सबसंग में हम 5000 bed create कर सकते हैं बुराडी में दो जगे हम लोगों ने 5000 bed तयार किये हुए है Commonwealth Games के अंदर 1000 bed तयार किये हुए है यमना sports complex में 1000 bed तयार किये हुए है 9.5-9.000 bed हम तुरंथ तयार कर सकते हैं अगर oxygen समुचित मिल जाए हम लोगों को तो अगर oxygen समुचित मिल गई हम यह सारे bed oxygen beds create कर देंगे अगर 700 ton oxygen daily आने लग गई मैं आपको को भी oxygen की कमी नहीं होने देंगे oxygen का bed हम कम से कम हर एक व्यक्ति को उपलब्द करा पाएंगे अगर हमें daily 700 ton oxygen मिलना चालो हो जाएदा हर व्यक्ति को oxygen का bed मिलेगा oxygen की कमी की वज़े से आपको किसी तरह की तकलीफ नहीं होने देंगे दूसरी बात अंत पंत में तो अपने को vaccination करना पड़ेगा इसका समधान तो vaccination है और vaccination अभी 18 से 45 साल के उमर के युवाओं के लिए जब से हमने vaccination खोला है तो बड़ा उत्सा है युवाओं के अंदर vaccine लगवाने का पिछले तीन चादिन में मैं मनीश जी सतिंदर जैन जी हम सब लोग कई सारे vaccination centers का दौरा करके आए है युवाओं से मिलके आए है इतना उत्सा है युवाओं के अंदर और दिल्ली के अंदर जो व्यवस्थाएं आपके सरकार ने की है आपके लिए vaccination centers में उसको लेके लोग बहुत खुश है इतने message जा रहे हैं मेरे पास इतने message जा रहे हैं लोगों के युवाओं के कि जी बहुत अच्छी व्यवस्था है और मैं गया था मेरे को बहुत अच्छा लगा वहाँ पर vaccine लगवा के मेरी सभी युवाओं से अनुरोध है युवाओं से क्या आप तो 18 साल से उपर जो भी है केवल 45 साल तक की मैं बात नहीं कर रहा है मैं सब की बात कर रहा हूँ अगर आप 18 साल से उपर की उम्र के हैं और आपने vaccine नहीं लगवाया तो आप ज़ूर रजिस्टर कीजिए appointment लीजिए और जाके vaccine लगवाईए अपने जादा से जादा दोस्तों को बताईए रिष्टेदारों को बताईए सब लोगों को vaccine लगवाने के लिए प्रेरित कीजिए अभी तक हम लोग दिल्ली में 35,64,000 डोस दे चुके हैं इनमें पहली डोस 28,000 लोगों ने केवल एक डोस लिया और 7,64,000 लोगों ने दोनों डोस लिया और पिछले तीन दिन से 18 से 45 साल की उम्र के लिए युवाओं के लिए ये खुला है तीन दिन में दिल्ली में 130,000 के करीब युवाओं को वैक्सिन लगी है और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में और भी लगेगी अभी हमारी जितने पिछले तीन दिन के अंदर सारी विवस्थाएं बहुत अच्छी तरह सकते हैं वैक्सिनेशन को कई गुना बढ़ा सकते हैं लेकिन अभी वैक्सिन की कमी सप्लाई की कमी हो रही है अगर हमें समुचित सप्लाई मिल जाए तो जैसा मैंने आपको प्रामिस किया था कि तीन महीने के अंदर हम पूरी दिल्ली को वैकसिन कर देंगे तो अभी सप्लाइ का हम उन्तजार कर रहे हैं अगर स्प्लाइ हमारे पास सफेजिन्ट आ जाएगी जितनी जल्दीप्लाइ आ जाएगी हम इसको बहुत सारे संटर खोल देंगे संटर खोल में कोई दिक्ट नी है तो उसकी कोई चिंता नहीं है और मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले समय में सभी सरकारे काम कर रही है ये एक इतनी बड़ी महमारी है जिसको कोई भी अकेले इस पे पार नहीं पा सकता मैं उमीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में हम इसी तरह से सब लोग मिलके काम करेंगे सारी सरकारें मिलके काम करेंगी कोर्ट का हम लोगों को बहुत सहयोग मिल रहा है सभी कोर्ट भी मदद कर रहे हैं सारी संस्थाइं भी मदद कर रही है और मुझे पूरी उम्मीद है कि उपर वाले के क्रिपा से हम जरूर इससे मुक्ति पाएंगे नमस्कार